हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल aluminium hut में स्वागत है। आज हम देखेंगे जो ये सीलिंग का डिज़ाइन है ये कैसे बनता है, इसके बारे में हम आज जानकारी लेंगे। सबसे पहले हमने जो इंची बाई डेढ़ का चैनल है उसके साथ हमने ये जो हमारा जाल बना लिया है। ये देखें साइड पे एक एक और बीच में हमने तीन लगाए हैं। इस तरह से जो हमने बीच में तीन स्केल लगाया वो ऊपर चले जाएंगे PVC के, और साइड वाले जो है वो नीचे आ जाएंगे। इस तरह से आप इंची बाई दो का भी लगा सकते हैं, डेढ़ का भी लगा सकते हैं। जितना डाउन करना है उतना साइड वाला आपको ज़्यादा चौड़ा लगाना पड़ेगा। इस तरह से हमने जो सेंटर वाला पहले लगा लेना है सारा। ये नॉर्मल क्वालिटी की PVC जो लगा रहे हैं हम छत में, इसलिए नॉर्मल लगा रहे हैं क्योंकि जो छत है उसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, हैवी लगाने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। और जो वाइट कलर है उससे लाइट भी हमारी ज़्यादा बनती है। ये जो डिज़ाइन है बहुत ही सस्ता पड़ता है और डिज़ाइन भी बढ़िया है, सिंपल और बढ़िया डिज़ाइन है। इस तरह से हम पंखे की जो रॉड है उसकी मिनती कर लेंगे और उसका सुराख निकालेंगे। दोनों साइड से हमने मिनती कर लेनी है, एक लंबाई और दूसरा पीस से कितनी दूरी है उसकी। इस तरह से जो हम रॉड निकालेंगे। जो दोस्त नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक और कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो हमारा कैसा लगा। ये देखें जो पंखे की राड है इस तरह से सही हो गई और हम चेक करेंगे कि ये ठीक लगी है या नहीं, एक साइड ज़्यादा या कम ना हो। इस तरह जो हमारा सेंटर वाला है वो कंप्लीट हो गया। अब हम जो बॉर्डर है वो लगाएंगे। बॉर्डर लगाने से पहले हम देखेंगे कि हमने जो PVC का एक साइड में जहाँ पर हमने लाइट लगानी है, उस साइड हमने कितनी स्पेस देनी है, दो इंच देनी है, डेढ़ इंच देनी है, तीन इंच देनी है, उसी हिसाब से हम पीस काटेंगे। ये हमने दो फीट के पीस काटे हैं, चौबीस इंच के। इस तरह से हम सारे पीस काट लेंगे। जो हमने इसमें गैप छड़ा है चैनल से, वो दो इंच का है। एक साइड तो नॉर्मल लग गई, दूसरी साइड लगाना सभी दोस्तों का कमेंट आता है कि हम ये जॉइंट कैसे लगाएंगे। ये बहुत ही आसान है। अगर आपने कलम नहीं लगानी तो इस तरह से लगा लें। एक जो हम पीस लगाएंगे जॉइंट के सेंटर में लगाएंगे इस तरह से। अब उसी तरह से हम चारों साइड लगा लेंगे एक बार। फिर जो हमने स्क्रू लगाया उसको कैसे हमने कवर करना है ये देखेंगे। ये आप देख रहे हैं, हमने इसको चारों साइड एक बार लगा लेना है इसी तरह से। ये हमने चौबीस चौबीस इंच के पीस लगा रहे हैं, चारों साइड लगाने हैं। जब हम चौथी साइड लगाएंगे और दूसरा और तीसरा जो साइड हम उसको एक बार छोड़ देंगे, एक एक पीस छोड़ने के बाद चौथा जो साइड है हमारी चौथी, उसको लगा लेंगे एक बार। इस तरह से चौथी साइड हम लगानी शुरू करेंगे। ये देख रहे हैं, जो दूसरा और हमारा चौथा साइड है उसके बीच थोड़ा सा गैप रह गया बचेगा, उसको कैसे कंप्लीट करना है अब देखेंगे। ये देखेंगे आप, इस तरह से लगाएंगे पीस। अब जो बीच में हमने गैप छोड़ा था उसकी मिनती लेके माप करके पीस काट लेंगे उतना ही।
इस तरह से जो गैप वाला पीस वो हम लगाएंगे। ये देखिए इस तरह ये पीस हम लगाएंगे बाद में। इसी तरह हमारा जो चौथे वाला बॉर्डर था वो कंप्लीट हो गया और जो गैप रह गया उसका पीस लगा देंगे। अब हम जो हमारा यू PVC का यू है उसकी एक साइड हम काट लेंगे इस तरह से। ये देखें जो हमने यू काट लिया है उसका मेन जो हमारा हिस्सा है वो हमने रख लिया इस तरह। ये हमें चाहिए चार पीस चाहिए चौबीस चौबीस इंच के। ये देखें जो हमारा ज्वाइंट है उसमें हम ये लगाएंगे, जो हमने यू की एक साइड रखी है इस तरह से देखें ये हम ज्वाइंट पे लगा देंगे। हम यहाँ पर वेक्ट्रा सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं, आप जो भी यूज़ करते हैं वो लगा सकते हैं PVC को जोड़ने के लिए। ये अस्ट्रल की वेक्ट्रा उससे हमने इसको ये जोड़ दिया। देखें इस तरह से जॉइंट का हमें पता नहीं चलेगा। ये चारों साइड हमने लगा देना। अब हम सेंटर वाले जो पीस है उसमें गोला लगाएंगे, PVC का यू लगा देंगे।
इस सीलिंग का जो खर्चा है, आइडिया आप लगा सकते हो, साठ सत्तर रुपये स्क्वायर फुट का खर्चा वो आ रहा है इस डिज़ाइन का। ये हमने साइड वाली जो हैवी PVC छः एम एम की लगाई है और जो बीच में है वो थोड़ी हल्की लगाई है, एक सौ सत्तर रुपये के करीब पीस आता है ये। इस तरह हमने चारों साइड जो गोला है वो लगा लेना है और इसमें थोड़ी थोड़ी वेक्ट्रा भी डालेंगे ताकि जो ये सफाई करने के टाइम गोला निकले ना। इस तरह से हमने इसको अच्छी तरह लगा देना है। हमने जो पूरे कमरे की इसकी वीडियो बनाई है, ये एलईडी का डिज़ाइन कैसे बनाएं, सीलिंग का कैसे, और जो बेड है उसकी बैक डिज़ाइन कैसे बनाएं, ये सब हमने वीडियो चैनल में डाल रखी है, आप देख सकते हैं चैनल में जाके। अब हम जो लाइट है उसका जो है वो निकालेंगे खंचा। इस तरह से हमने चौरस लाइट लगानी है। इसके लिए हमने ये एक गत्ते के पीस से उसका साइज़ निकाल लिया है। अब उसको काट देंगे। कटर से भी काट सकते हैं और आप ग्राइंडर से भी काट सकते हैं। ग्राइंडर से हमने इसलिए नहीं काटा, जो इसकी वायर है वो बहुत ज़्यादा नज़दीक है। ये देखें आप, इस तरह से ये हमने चारों साइड एलईडी पैनल लगानी है। ये देखिए, ये तकरीबन हमारा जो कंप्लीट हो गया सीलिंग का काम इस तरह से। अब इसमें लाइट और एलईडी लगाएंगे और हमारा रूम जो तैयार हो जाएगा। ओके दोस्त, वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो अच्छा लगा लाइक और कमेंट ज़रूर करें। ये जो बेड की बैक साइड है इसकी वीडियो हम आगे डालेंगे और जो एलईडी है उसकी वीडियो हम पहले ही डाल चुके हैं, आप देख सकते हैं जाके इस डिज़ाइन को हमने कैसे बनाना है।